हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये इजीली बनाना आ जाएंगे और सबके फेवरेट भी होते हैं popcorn. वो भी दो तरीके से बताऊंगी, एक सॉल्टेड और एक मसाला। इसके लिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रखी है, इसमें डाल देंगे टू टेबलस्पून बटर। आप चाहे तो प्लेन बटर में बनाइए या फिर प्लेन ऑयल में, लेकिन मैं यहाँ दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ, यानी आधा बटर और आधा ऑयल। इससे बहुत बढ़िया popcorn में फ्लेवर आ जाता है। इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसे बढ़िया तरीके से गर्म होने देंगे, यानी इससे बढ़िया सी हीट हमारे हाथों को लगनी चाहिए, इतना हम इसे गर्म होने देंगे। फिर इसमें मैं डाल दूंगी आधा कप ये popcorn. इस तरीके के popcorn आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे। इसे ऑयल में डाल देंगे। बस हमें ध्यान इस बात का रखना है कि इसमें ऑयल या फिर बटर आपने जो भी इस्तेमाल किया है वो इतना होना चाहिए कि इसमें popcorn अच्छे तरीके से डूब जाए, ऑयल में बढ़िया से कोट हो जाए। अब इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक। इन दोनों चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको कैरेमलाइज popcorn के लिए popcorn बनानी है तो आप इसमें हल्दी स्किप कीजिए और नमक थोड़ा सा डालिए, तो वाइट कैरेमलाइज के लिए आपके popcorn रेडी हो जाएंगे। इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखते हुए इसे ढककर एक से डेढ़ मिनट के लिए या फिर ये बढ़िया तरीके से जब तक फूट नहीं जाते तब तक इसे गैस के ऊपर रख देंगे। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से हमारे popcorn फूल कर डबल हो रहे हैं। इसमें अगर ऑयल बराबर हुआ तो इसका लास्ट तक का दाना बढ़िया तरीके से फूल कर डबल हो जाएगा, लेकिन अगर ऑयल कम हो गया तो ये लास्ट के दाने जो होते हैं वो नीचे तले में वैसे ही रहेंगे। तो ये देखिए इसमें ऑयल एकदम परफेक्ट था, तो हमारे सारे popcorn बढ़िया तरीके से फूल कर डबल टिबल हो गए हैं। तो अब ये बन गए बच्चों के लिए सॉल्टेड buttery popcorn. अब बड़ों के लिए बनाते हैं मसालेदार बढ़िया ऐसे चटपटे popcorn. इसे इसमें से आधा मैंने निकाल लिया है बच्चों के लिए। अब बनाते हैं हमारे सेम कढ़ाई में। अब मैं डाल दूंगी आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। आप चाहे तो इसमें गरम मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको कितना तीखा चाहिए उसके अकॉर्डिंग भी आप इसमें कम ज़्यादा मसाले ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। याद रखिए कि हमारे popcorn जो है वो अभी हल्के से गर्म है, गर्म में ही ये मसाले बढ़िया से कोट हो जाएंगे। और अगर आपके मसाले कोट ना होए तो आप इसमें हल्का सा बटर को गर्म कर कर भी डाल सकते हैं ताकि हमारे मसाले बढ़िया से popcorn को कोट हो। तो रेडी है हमारे सॉल्टेड buttery popcorn और masala popcorn. अगर आप लोगों को आज की मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.